एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Adivera point पर। तो दोस्तों, रेलवे ने जो है अपना आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का notification जारी कर दिया है, जो आपको दिख रहा है सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिस। तो इस वीडियो में हम सबको जानेंगे क्या योग्यता है, क्या क्या कब से फॉर्म स्टार्ट होंगे, कब से भरे जाएँगे, कब लास्ट डेट है, क्या फीस रहने वाली है, क्या आयु की आपकी योग्यता मानी जाएगी और कब तक जो है आपकी आयु गिनी जाएगी और क्या आपकी हाइट रहने वाली है। तो ये आपका नोटिस दिख रहा है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का, आरपीएफ का। तो सबसे पहले हम मुख्य मुख्य बिंदु पर चर्चा करेंगे ताकि आपका समय भी खराब ना हो। और आपकी जो पहली देखिए ओपनिंग डेट रहने वाली है 15 अप्रैल 2024 से और कब तक रहेगी लास्ट डेट, तो 14 मई 2024 तक। ये डेट आपको दिख गई होगी 15 से अप्रैल से लेके आपकी 14 मई तक रहने वाली है। और आपको इसमें अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। जैसे आप पहले आपने यदि इसका एएलपी का फॉर्म यदि अप्लाई किया है या फिर टेक्नीशियन का, तो आपको रेलवे पहले एक अकाउंट बनाना पड़ता है, फिर आपको फॉर्म की जो है हिस्ट्री दिखती है, वहाँ से आप इसको फॉर्म को भर सकते हैं। अब बात करते हैं आयु की। तो देखिए आपका वेतन पे लेता है लेवल थ्री, जो आपका सैलरी बनेगी इनिशियल पे जो आपका रहेगा कितना रहेगा, इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये रहेगा। मेडिकल स्टैंडर्ड बी वन, इसकी हम बाद में बात करेंगे क्या क्या रहता है इसका, अभी केवल हम मुख्य मुख्य बिंदुओं पर चर्चा कर रहे हैं। और जो टोटल वैकेंसी निकल कर आई हैं वो आई हैं आपकी बयालीस सौ आठ और एज लिमिट रहने वाली है अठारह से अट्ठाईस। देखिए इसमें ध्यान देने वाली बात है, पहले इसकी एज लिमिट रहती थी अठारह से पच्चीस साल, लेकिन कोविड के कारण प्लस तीन साल इसमें और आपको छूट दी गई है, तो इस तरह से आपका अठारह से अट्ठाईस साल मानी गई है। ये कुछ इंस्ट्रक्शन दी है, इसकी लिंक जो है, इसकी जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, तो वहाँ जाकर आपको इसके नोट्स, पीडीएफ जो भी चाहिए सब फ्री में अवेलेबल है, तो आप ज्वाइन कर लें। और यहाँ पर मुख्य बिंदु पर देखेंगे निगेटिव मार्किंग जो है आपकी इसमें रहने वाली है एग्जाम में one by third negative marking रहने वाली है। आगे देखते हैं मुख्य बिंदु पर नेशनलिटी आपको इंडियन है। ये देखिए पहले जो इसकी नॉर्मल एज थी 18 से 25 थी, अब 18 से 28 कर दी गई है। क्यों? क्योंकि कोविड के कारण। बाकी आपका, आपकी जो भी कैटेगरी है उसके अनुसार आपको अलग अलग एज में बेनिफिट मिलेगा। एस सी एस टी के लिए पाँच साल की, O B C non creamy layer के लिए तीन साल, फिर अनरिजर्व में जो एक सर्विस मैन है उनकी देख लीजिएगा, जो भी आपकी जो भी कैटेगरी हो उस कैटेगरी में आप देख लीजिएगा जो भी आपकी एज लिमिट है। और सबसे मुख्य बात, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक कर लें। अनरिजर्व के जो कैंडिडेट हैं उनकी एज लिमिट दो जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से ज़्यादा पहले की नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। ये O B C N C L मतलब नॉन क्रीमी लेयर के लिए है, ये एस सी एस टी के लिए है और ये ऑल कैंडिडेट के लिए है, ठीक है ना। ये अपर लिमिट है, ये लोअर लिमिट है, इसके पहले का नहीं होना चाहिए, इसके बाद का नहीं होना चाहिए, इससे पहले का नहीं होना चाहिए। अठारह से अट्ठाईस आपकी रहने वाली है। तो जो भी आपकी कैटेगरी हो तो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से इसमें देख सकते हैं।
अब बात करते हैं फीस कितने रुपए लगने वाली है। तो देखिए सभी कैंडिडेट की लगने वाली है, जो कैटेगरी आपकी है अनरिजर्व के लिए जो भी रहता है पाँच सौ रुपये। अब इसमें आपके देखिए S C, S T, E ex serviceman, female, minorities और E B S economically weak class, इनकी लगने वाली है ढाई सौ रुपये। ध्यान देने वाली बात इसमें यह है कि जैसे ही आप यदि आप प्रेजेंट रहते हैं तो आपके पाँच सौ में से आपके जो है पाँच चार सौ नब्बे रुपये आपके वापस इसमें आ जाते हैं। दस रुपये आपका सर्विस चार्ज कट जाता है। सेम ऐसे ही ढाई सौ रुपये जितनी कैटेगरी बताई हैं, आप यदि प्रेजेंट रहते हैं एग्जाम में तो आपके दो सौ चालीस रुपये आपके अकाउंट में वापस आ जाते हैं। तो लगभग आपको दोनों कैटेगरी में लगभग फीस यदि आप प्रेजेंट रहते हैं तो जीरो रुपये ही लगेगी, ठीक है ना। दस रुपये सर्विस चार्ज पे बस कटते हैं आपके। तो जो भी आपकी कैटेगरी हो आप उसमें देख सकते हैं। और इसमें ध्यान देने वाली बात है, जो भी आप बैंक डिटेल फिल करते हैं बड़ी ध्यानपूर्वक करें, क्योंकि यदि आपकी जो भी राशि है सब उसी में आती है। एक भी यदि आपने गलत भर दिया तो गलत अकाउंट में चली जाएगी, फिर आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए जब भी फॉर्म भरें तो ध्यानपूर्वक भरें, या तो आप अपने घर से फॉर्म भरें या फिर यदि कहीं पर आप कैफ़े वगैरह से भरवाते हैं तो सामने देखकर पूरा भरें। कोई भी कैटेगरी मिस्टेक, जेंडर, सब एक भी गलती आपको बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। एक स्टूडेंट काफ़ी कन्फ्यूज होते हैं, एक ईबीएस में और एक ईडब्ल्यूएस में। तो ये इकोनॉमिकल वीक सेक्शन होता है और ये इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास, जिनकी इनकम क्या है पचास हज़ार रुपये से कम है, वो किसमें आते हैं ईबीएस में। और जिनकी सालाना इनकम आठ लाख से है वो आते हैं आपकी ईडब्ल्यूएस में। तो ध्यान से फिल करना, जल्दबाजी में बहुत से स्टूडेंट जो है ईबीएस ईडब्ल्यूएस की जगह ये ईबीएस फिल कर देते हैं, ऐसे में आपको फॉर्म जो है रिजेक्ट हो सकता है। देखिए यहाँ पर उन्होंने मेंशन भी करके रखा है अलग से आरबी ने, आरआरबी ने, देखिए ईबीएस और ईडब्ल्यूएस जो है दोनों अलग अलग कैटेगरी हैं, लेकिन छात्र जो है जल्दबाजी में गलत टिक कर देते हैं, तो ध्यानपूर्वक करें। जैसे OBC, NCL, non creamy layer अलग रहता है। अब देखिए रिक्वायरमेंट प्रोसेस दी गई है, आपका केवल एक सीबीटी होगा, आपका जो है पहले सीबीटी होगा, फिर आपका फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, पीईटी होगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो थ्री स्टेज में आप पूरी आपकी जो है भर्ती प्रक्रिया होने वाली है। तो केवल आपका सीबीटी होगा और फिजिकल में क्या क्या मेजरमेंट रहेगा कि वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए सीबीटी जो आपका होगा नब्बे मिनट का होगा, एक सौ बीस क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स है, और यदि आप गलत लगाते हैं तो one by third point three three marks आपके कट जाएंगे। तो नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है, इसलिए ध्यानपूर्वक लगाएं। सिलेबस जो है वही आपका रहने वाला है, देख सकते हैं आप यहाँ पर। अर्थमेटिक है आप थर्टी फाइव मार्क्स की आएगी, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग तर्क शक्ति जो आपकी पैंतीस नंबर की आने वाली है, और जनरल अवेयरनेस जो आपकी पचास नंबर की आने वाली है। जो आपका एनटीपीसी का सिलेबस रहता है वही सेम आपका सिलेबस पूरा इसका इसका है। तो यहाँ अर्थमेटिक गणित जो है पैंतीस की है, तर्क शक्ति रीजनिंग भी पैंतीस की है, और इंटेलिजेंस रीजनिंग पचास की है। तो यहाँ पर कुल कितने प्रश्न हो गए आपके, आपके टोटल 120 प्रश्न हो गए, 90 मिनट में हल करने हैं। एक क्वेश्चन पर एक मार्क मिलेगा, नेगेटिव मार्किंग पॉइंट थ्री थ्री रहने वाली है। ये आपका हो गया क्या, सीबीटी फर्स्ट। सीबीटी बोले तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, ठीक। इसके बाद होगा आपका फिजिकल। फिजिकल में आपको क्या क्या देखिए आपकी, इसमें दो कैटेगरी हो रहेंगी, मेल और फीमेल। मेल और फीमेल 1600 मीटर की दौड़ रहेगी, आपको कितने मिनट में दौड़ना है, पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में, ठीक है ना। 800 मीटर वाली है, लॉन्ग जंप होगी और एक हाई जंप होगी। लॉन्ग जंप आपकी कितनी होगी, चौदह फीट रहेगी। महिलाओं के लिए नीचे दे रखा है, देख सकते हैं यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं जो भी बहनें हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे दे रखा है, इनको तीन फीट कूदना है लड़कियों के लिए, और यहाँ पर हाई जंप चार फीट होगी। अब बात करते हैं कैटेगरी का मेजरमेंट, कितनी हाइट मांगी जाएगी, तो यहाँ पर आपको लिखी है सेंटीमीटर में। Unreserved category E W S O B C S C S T के लिए कम है, और बाकी अदर गोरखा हैं, गढ़वाल्स हैं, मराठास हैं, डोंगा, जो भी कैटेगरी है अदर उनके लिए कम है। तो एक सौ पैंसठ मांगी गई है जनरल कैटेगरी के लिए, मेल और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन। अब बात करते हैं चेस्ट की, तो देखिए 80 सेंटीमीटर आपको बिना फुलाए, और जब आप सीना फुलाएंगे तो पचासी सेंटीमीटर, मतलब दोनों के बीच में प्लस पाँच का अंतर होना चाहिए, फुलाकर और बिना फुलाएं, तो ये थोड़ा आपको देखना पड़ेगा। और हाइट यहाँ पर देख सकते हैं आप एक सौ पैंसठ है, वैसे नॉर्मली यदि पुलिस की हाइट एक सौ अड़सठ मांगी जाती है, और दिल्ली वगैरह पुलिस में तो 170 सेंटीमीटर तक मांगी जाती है। तो अच्छा चांस है जिनकी थोड़ी बहुत हाइट कम है तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें। इसके बाद लॉन्ग जंप होगी आपकी। और वीडियो यदि अच्छी लग रही हो तो वीडियो को जरूर लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ऐसे ही आने वाली भर्तियों की अपडेट के लिए सारी आपको चैनल पर मिलेगी। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे दे रखी है, और अपने मित्रों को भी वीडियो शेयर करें। और आखिरी में जानते हैं इसकी योग्यता क्या रहने वाली है, तो दसवीं यदि पास आप हैं तो आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। वेतन मिलेगा आपको इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये बेसिक पे है, इस पर आपको महंगाई भत्ते सब जुड़ के लगभग तीस से पैंतीस हज़ार रुपये आपकी सैलरी पहुंच जाएगी। लेवल थ्री के ये पे लेवल मिलेगा। स्टैंडर्ड मेडिकल बी वन, इसके बारे में बात बात करेंगे। तो आप दसवीं पास हैं तो आप इस फॉर्म को डाल सकते हैं। आपकी एज लिमिट अठारह से अट्ठाईस के बीच में है, हाइट आपकी एक सौ पैंसठ है। ये बात कर रहे हैं हम केवल जनरल कैटेगरी के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और इसके अलावा भी कोई यदि आपको डाउट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, जिसके उत्तर हम आपको देने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।